स्वागत है दोस्तों इसी चैनल में सोयब से पहले इनकी दुल्हंती टीवी की सीमर चार साल भी नहीं टिक पाया रहिस्ता फिर धर्म बादल की दुसरी साधी तो दोस्तों वीडियो में आगे बनने से पहले अगर ये वीडियो फेस्बुक पर दग रहे हैं तो पेज को गर में पपुलर हुई दिपिका ककड 35 साल की हो गई है 6 अगस 1986 को महराष्टर के पुने में पैदा हुई दिपिका ककड ने 2010 में टीवी सो नीर भरे तेरे नैना देवी से केरियर की सुरवात की थी इसमें उन्होंने लख्मी का रोल निभाया था इसके बाद वो अगले साल अगले जनम महे बेटिया ना की जो में नजर आई हलाकि उन्हें सही महेना में पहचान ससुराल सीमरका से ही मिली रिपर्स के मताबिक दिपिका ने 2011 में ही रोनक सेंसंस से साधी कर ली थी जो पेशे से एक पैलट है हलाकि इनकी साधी लंबे समय तक नहीं टिक पाई और 4 सा जनवरी 2015 में दोनों का तलाग हो गया रोनक सेंसंस से अलग होने के बाद दिपिका की मुलाकात स्वेव इबरहिम से हुई स्वेव भी टीवी सीरियल ससुराल सीमरका में काम कर रहे थे पहली मुलाकात के बाद इनकी दोस्ति धिरे धिरे प्यार मां बदल गई दिपिका और स्वयव ने जब रोमांटिक अंदाज में घुटुनों के बल बटकर दिपिका से साधी की बात कही तो वो इसे ना नहीं कर सकी बाद में 22 फरवरी 2008 को स्वयव के होमटाउन कानपूर के पास मोदाहा में कपल ने साधी कर ली साधी के लिए दिपिका ने मुसलिम धर्म अपना लिया और अपना नाम दिपिका से बदल कर फैजा रग लिया उन्होंने साधी के बाद हजबन स्वयव इबरहिम और ससुराल बालों के साथ इद भी मोनाई थी साधी की बाद दिपिका के धर्म बदलने को लेकों लोगों ने सवाल भी उठाए लेकिन सुयव दिपिका ने इन बातों को कभी तवज्जो नहीं दी बता दें कि कुछ महीनों पहले इंस्टागाम पर सुयव इब्रहेम ने हैज आक्स में एनिफिंग सेशन रखा था इस दोरान एक साक्स ने सुयव इब्रहेम से उनकी पत्नी दिपिका का धार्म पोचा था इस सवाल के जवाब में सुयव इब्रहेम ने भी बहुत मुझोदार जवाब दिया सुयव ने लिखा इंसान अच्छी है क्या सिर्व इतना ही काफी नहीं है सुयव के इस जवाब की फैंस ने भी जाम कर तारिव की थी बतावे कि सुयव इब्रहेम के अलाबा उनके घर वाले भी दिपिका को बहुत प्यार करते हैं कुछ दिन पहले दिपिका जब सुटिंग के बाद मॉंबई लूटी तो उनकी नाना सभा इब्रहेम ने अपनी भावी के लिए चिकेन बिरियानी बनाई थी इसकी फोटो सियर करते हुए दिपिका ने लिखा था मुझे लगातार पेंपर किया जा रहा है दिपिका ककड ने नीर बहे तेरे नेना देवी सिरियल से अपना एक्टिंग करियर सुरू किया था उन्हें पहचान सो ससुराल सिमर का से मिली उन्हेंने दे इंतिहा सास्ती सिस्टर स्वाइंगीनी बालिका बधु कोई लोट के आया है साजार फिर जोट मत बोलो यह से सिरियलो में काम किया है